दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सब? और कोरोना लॉकडाउन के दिन अभी चल रहे हैं कुछ छूटों के साथ में, और अब ऐसा लगने लगा है कि आ, हम किसी लंबी यात्रा पे जाते हैं और जब घर से निकलते हैं और स्टेशन छूटते जाते हैं, अपने घर से दूर जाते जाते हैं तो बड़ा अजीब सा लगता है। और जब हम घर वापसी करते हैं और जब <clears throat> घर के, शहर के, प्रदेश के नज़दीक के स्टेशन आते जाते हैं तो उत्साह बढ़ते जाता है, खुशी की पार जो खुशी की सीमा होती है वो बढ़ती जाती है। वैसे ही लॉकडाउन में होते जा रहा है। जैसे जैसे हम लॉकडाउन के खात्मे की ओर बढ़ते जा रहे हैं, छूटों का जो सिलसिला मिलते जा रहा है, चाहे वो बाज़ार की छूट हो, सैलून की छूट हो, डॉक्टरों की छूट हो और सब्जी भाजी की छूट हो, मतलब तरह तरह की जो छूट अब धीरे धीरे अब आपके जीवन में फिर प्रवेश कर रही है और आपका जीवन फिर उसी पटरी पर लौटने को अग्रसर है। तब वो खुशी देखते ही बन रही, हम लोग नहीं इंतज़ार करते कब रेल चलेगी, कब हवाई जहाज़ चलेंगे, और वो चल भी रहे हैं। मतलब कुल जमा है कि अब कोरोना संकट के लॉकडाउन के दिन अपनी समाप्ति की ओर है। यकीनन पूरा समाप्त नहीं होंगे, कुछ समय आगे बढ़ सकता है, लेकिन अब वो दिन जो है आपके आ, अंतिम सीमा की ओर बढ़ रहे हैं, जहां आप अपने जीवन की उसी पटरी पे आ जाएंगे। लेकिन कोरोना से कुछ संकट बड़े भी हैं कि आपकी ज़िंदगी में बहुत महत्वपूर्ण बदलाव आने वाले हैं, रिश्ते नाते में बदलाव आने वाले हैं, आपकी दिनचर्या में बदलाव आने वाले हैं, जिनको आपको अपनाना पड़ेगा ताकि आप और भविष्य के लिए सुरक्षित रह सकें। बातचीत तो कहने को बहुत थी, लेकिन आ, कल चर्चा चल रही थी एक जगह, काफ़ी एनालिसिस में चर्चा में बताया गया कि पृथ्वी पर मानव का जीवन और कितना चलने वाला है। यदि कोरोना वायरस संक्रमण जैसे और आपदाएं आई तो पृथ्वी पर मानव जीवन कितना रहेगा और कब तक रहेगा, इस पर बड़ी एक बहस चली थी। हालांकि ये आज बहस का विषय नहीं है, फिर भी हम इस पर बात ज़्यादा नहीं करके आपको शनि जयंती की शुभकामना दे रहे हैं। और आप सब घर में रहें, भगवान शनि की पूजा करें, अमावस्या पर दान पुण्य करें। और ये संयोग नौ सौ बहत्तर साल बाद आया है, आ, बड़ा अच्छा संयोग है। इस पर आप चिंतन मनन करें, स्मरण करें, भगवान की में आस्था रखें और अच्छे दिन बिता रहे। जल्दी आपके जीवन की पटरी उसी रफ्तार से ट्रेन दौड़ेगी जिससे कि आप पहले दौड़ते आए हैं, और कोरोना को बाय बाय कर देंगे। लेकिन फिर भी इस संक्रमण काल में जितनी हमने यादें संजोई है और जितने अपने अनुभव लिए हैं, वो अपने आप में अपने जीवन का एक आयाम में स्थापित करके हमने कर लिया है और भविष्य में वो अनुभव हमको काम आएंगे। इसी आशा के साथ आप सबसे एक बार पुनः नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।